So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। निफ्टी और बैंक निफ्टी के अपडेट्स के साथ साथ आपको चार्ट एनालिसिस भी काफ़ी इजी वे से सीखने को मिलेगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर लो। तो वीडियो की शुरुआत GAIL India Limited के साथ हम करेंगे। स्टॉक में अगर आप देखोगे तो मॉर्निंग से ही ये डाउन ट्रेंड में आज हमें नज़र आया है। स्टॉक की अगर बात कर ले तो 160.15 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग यहाँ पर हमें देखने को मिली। 0.90 रुपीज़ के अराउंड यानी 90 पैसे के अराउंड स्टॉक में गिरावट रही। हालांकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 12.45 के बाद स्टॉक ने थोड़ी बहुत रिकवरी यहाँ से बता दी थी। स्टॉक अगर देखें एक रुपये अस्सी पैसे तक की रिकवरी बताता हुआ हमें नज़र भी आया, बट बाद में स्टॉक में और एक गिरावट हमें नज़र आई। पिछले पाँच दिनों की अगर मैं बात कर लूँ तो पिछले पाँच दिनों में स्टॉक तीन रुपये पैंतालीस पैसे तक गिरा है और एक महीने में अच्छी खासी बढ़त भी स्टॉक में देखने को हमें मिल सकती है। और वही अगर देखिए कई बड़े जो ब्रोकरेज फर्म्स हैं उनकी ओर से यहाँ पर ब्रोकरेज फर्म्स की टॉप पिक्स में GAIL India Limited रहा है। कई बड़े ब्रोकरेज फर्म्स की ओर से अच्छी टारगेट भी दिए जा रहे हैं। वॉल्यूम की अगर मैं बात कर लूँ तो दस दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें स्टॉक में देखने को मिला और यस्टरडे भी अगर आप देखोगे तो दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू हमें नज़र आता है। दस साल के लिए एक बड़ी डील भी हुई है। दस साल के लिए अगर देखें वाइटल एशिया के साथ एलएनजी सप्लाई को लेकर डील हुई है। शेर खान की ओर से वन नाइन्टी रुपीज़ के अच्छे टारगेट्स भी हैं और कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के लेवल्स अगर देखें, नंबर्स अगर देखें तो हंड्रेड परसेंट बाइंग के लिए यहाँ पर नंबर्स देखने को आपको मिल जाएंगे। तो ओवरऑल अगर बात कर ले तो स्टॉक में पॉजिटिव रिटर्न्स यहाँ पर हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकते हैं। बट शेयर में अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं गिरावट के पीछे का एक बड़ा रीज़न है Stock market. यहाँ पर अगर देखें इंडियन मार्केट, क्योंकि आज अगर देखें तो जो मार्केट रहा है वो पहले हाफ में काफ़ी हद तक गिरा, फिर उसके बाद साइडवेज रहा, फिर थोड़ा बहुत एंड होते होते इसमें बढ़त रही, बट बाद में तो गिरावट हमें देखने को इसमें मिली थी। ठीक है, लेवल्स की भी हम बात करते हैं कि आखिर लेवल्स क्या परफॉर्म कर रहे हैं, स्टॉक में किन पॉइंट्स के ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए। तो GAIL India Limited में हमने इन लेवल्स के बारे में पहले भी डिस्कशन किया था कि स्टॉक में कुछ ऐसे पैटर्न्स बन रहे हैं जिन पैटर्न्स को देखकर लगता है कि स्टॉक में एक बड़ी गिरावट आएगी, बट कल के लिए आप पॉजिटिव रह सकते हो। कल भी हमने ये चीज़ें डिस्कस की थी कि स्टॉक में अगर देखें तो यहाँ पर डाउन साइड की ओर से एक सपोर्ट लेवल है, यहाँ से स्टॉक में एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है और यहाँ से शेयर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर भी जा सकता है। एग्जैक्टली वो चीज़ हम आज देखी भी हमने, यहाँ से सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर की ओर जा रहा है। मैं यहाँ पर आपको फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर भी बता देता हूँ। स्टॉक में बिल्कुल आज एक गिरावट रही, मॉर्निंग से स्टॉक में एक फॉल देखने को मिला। अ, फिर शेयर अगर देखें यहाँ से एक सडन इसने रिकवरी बताई और इस पर्टिकुलर लेवल पर सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स भी हमें देखने को यहाँ पर मिले। तो पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर आप देख सकते हो स्टॉक में पहले ही एक bearish bearish pattern type create हो गया था और हमने क्लियर कर दिया था कि स्टॉक में इस बेयरिश पैटर्न का अगर देखें इस राइजिंग वेज टाइप चैनल का ब्रेकडाउन आता है तो गिरावट आएगी और गिरावट हमें देखने को मिल भी रही है। तो कल के लिए हमें किन चीज़ों के ऊपर फोकस करना है, तो कल के लिए यहाँ पर अगर देखो तो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बनाने की ये स्टॉक कोशिश करेगा और बिल्कुल ऊपर से अगर देखें इस पर्टिकुलर लेवल से यहाँ से गिरावट रही और यहाँ से भी गिरावट हमें देखने को मिली। और शेयर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एक सपोर्ट भी शो करता हुआ नज़र आ रहा है। इस पॉइंट पे अगर देखा जाए तो यहाँ पर सपोर्ट मिला, यहाँ पर सपोर्ट मिला और यहाँ पर भी सपोर्ट है। तो एक proper falling wedge type pattern stock में भी हमें देखने को मिलता है और इसी के साथ यहाँ पर आज हमें ब्रेकआउट भी मिला है। तो देखेंगे स्टॉक में टारगेट आने वाले टाइम में अचीव होते हैं या नहीं। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा NMDC। तो NMDC में लास्ट ट्रेडिंग सीजन अच्छी बढ़त रही थी, बट अभी के लिए अगर हम देखें तो स्टॉक में नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। दो सौ ग्यारह रुपये पचास पैसे का ये शेयर है, छः रुपये तक की गिरावट है। बट स्टॉक ने पिछले अगर देखें पाँच दिन में भी गिरावट है, बट एक महीने में आप देखो तेज़ी रही है। तो स्टॉक में कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। बट शेयर में अगर देखें तो कई बड़े फर्म्स पॉजिटिव हैं, तो स्टॉक अगर गिरता है तो आप बाइंग की ओर इसमें जा सकते हो, अच्छे रिटर्न आपको आने वाले टाइम में मिल जाएंगे। दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें स्टॉक में देखने को मिल जाता है। और वही अगर देखें तो यहाँ पर जो प्रभुदास लीलाधर हैं उनकी ओर से NMDC में जो इनका प्रॉफिट है वो thirty three point six percent के बेसिस पे बढ़ सकता है। 1210 करोड़ के अराउंड तक का एक बड़ा जंप हमें देखने को मिल सकता है। तो इससे रिलेटेड एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पर सामने आ रही है और कई बड़े फर्म्स ऑलरेडी इसमें पॉजिटिव भी हैं और 245 के अराउंड के टारगेट भी दिए जा रहा है शेयर खान जैसे बड़े फर्म्स की ओर से। और 100% लोगों की ओर से अगर देखें स्टॉक में बाय करने के लिए भी कहा जा रहा है। तो प्रभुदास लीलाधर भी इसमें पॉजिटिव नज़र आते हैं, उनकी ओर से यहाँ पर क्लियरली कहा जा रहा है कि इनके प्रॉफिट में एक बड़ा जंप देखने को मिल सकता है, 33.6% का जंप, और ईयर ऑन ईयर पे भी ये जंप है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे 17.8% का जंप मिल सकता है। और सेल्स जो है इनकी 40.9% के बेसिस पे बढ़ सकती है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे थर्टी पॉइंट के बेसिस पे बढ़ सकती है, तो इनका ये मानना है। तो बिल्कुल हम उम्मीद करेंगे कि ऐसे नंबर्स हमें इसके जो रियल वाले रिजल्ट्स रहेंगे उनमें ये नंबर्स हमें देखने को मिले। तो लेवल्स क्या कहते हैं, तो लेवल्स की भी हम बात कर लें तो यहाँ पर गिरावट रही, जो कल हमने डिस्कशन किया था कि स्टॉक में एक बड़े टाइम फ्रेम पर यानी 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखें तो यहाँ पर मैं आपको 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर बताता हूँ कि स्टॉक में एक्चुअल में क्या चीज़ हमें देखने को मिल रही है। तो हमने पहले ही क्लियर कर दिया था कि स्टॉक में एक राइजिंग वेज टाइप चैनल है जिसका ब्रेकडाउन हमें ऑलरेडी मिल चुका है। और यहाँ पर अगर देखें जो ये सपोर्ट लेवल है, ये सपोर्ट लेवल भी अगर ब्रेक होता है तो स्टॉक में फॉल आएगा, तो एग्जैक्टली फॉल हमें देखने को मिला। और फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर मैंने आपको कुछ पैटर्न्स बताए थे, कुछ लेवल्स मैंने बताए थे और उनमें मैंने बताया था कि एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न स्टॉक में बन रहा है। तो रही सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न का ब्रेकडाउन अगर आता है तो गिरावट रहेगी, एग्जैक्टली गिरावट रही भी। इस सपोर्ट के इसने ब्रेक किया और अब स्टॉक अगर देखें तो कंटिन्यू गिर रहा है। तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है। स्टॉक अगर डाउन जाता है तो आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो कल के लिए आप वेट करो कि यहाँ से एक ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में एक अच्छा जंप रहे, इवन स्टॉक सस्टेन करने के लिए ऊपर की ओर आ सकता है, तो इस चीज़ के ऊपर ध्यान रखो। और वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो स्टॉक में अगर गिरावट कंटिन्यू रहती है सस्टेन के बाद तो ये 202 या फिर 200 के अराउंड आने की कोशिश करेगा, क्योंकि इस पॉइंट से पहले बढ़ चुका है तो इस पॉइंट पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप ध्यान रखो। सेल की बात करेंगे, steel authority of India limited की अगर बात कर ले तो स्टॉक एक सौ पंद्रह रुपये तीस पैसे के अराउंड तक की क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। एक रुपये दस पैसे के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में यहाँ पर हमें एक बढ़त देखने को हमें मिलती है। और वही अगर देखा जाए तो इस पर्टिकुलर शेयर में यहाँ पे जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम की अगर बात कर ले तो आज वॉल्यूम दो करोड़ के अराउंड तक का देखने को हमें मिलता है। और वही अगर देखें steel authority of India limited में जो यहाँ पर नंबर्स देखने को मिल रहे हैं प्रभुदास लीलाधर की ओर से, उन नंबर्स की अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर 570 करोड़ के अराउंड तक का प्रॉफिट दिख रहा है और बाईस twenty two point five percent के बेसिस पे अपसाइड की ओर जा सकता है, ये प्रभुदास लीलाधर का मानना है। और but quarter on quarter basis पे फोर्टी फिफ्टी फोर परसेंट के बेसिस पे डाउन भी जा सकता है। तो ऐसे आंकड़े यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, तो इन आंकड़ों के ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। तो कल लेवल्स क्या रहेंगे, किन पॉइंट्स के ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। तो फाइव मिनट के चार्ट फ्रेम पर अगर देखें तो स्टॉक में जो लेवल्स हमने कल डिस्कस किए थे उन लेवल्स के बेसिस पे एक सौ बारह रुपये के लेवल पे आज ये सपोर्ट लेता हुआ हमें दिखाई दिया और सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में एक जंप भी हमें यहाँ पर दिखाई दिया है। तो कल के लिए अगर आप देखो तो यहाँ पर ये जो ट्रेड लाइन है, ये ट्रेड लाइन यहाँ पर एक ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है। तो ब्रेकआउट अगर कंफर्म होता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छा जंप देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब बारी आती है कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स की। सलासर टेक्नो इंजीनियरिंग लिमिटेड की बात करें तो कंपनी की ओर से फोर एस टू वन का बोनस अनाउंस किया गया है। बोनस की एक्स डेट अभी तक अनाउंस नहीं हुई है, जैसे ही डेट अनाउंस होती है मैं अपडेट यहाँ पर दे दूँगा। फिर बात करेंगे यहाँ पर त्रिशक्ति इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड की। एक सौ बहत्तर रुपये का स्टॉक है और कंपनी की ओर से अगर देखिए स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया है।
स्प्लिट होने वाला है स्टॉक टेन एस टू टू में, यानी दो शेयर जो है दस शेयर में टूट जाएंगे। एक स्प्लिट डेट है 16 जनवरी 2024 से पहले बाय करो को इसका बेनिफिट मिल जाएगा। फिर बारी आती है एक DIVIDEND स्टॉक की। यहाँ पर अगर देखें Sukhjeet search and chemical limited की बात करें, पाँच सौ अठहत्तर रुपये का स्टॉक है। कंपनी की ओर से अगर देखा जाए DIVIDEND का अनाउंसमेंट किया गया है। DIVIDEND ये कंपनी दे रही है आठ रुपये पर इक्विटी शेयर का। इंटीरियम DIVIDEND है पंद्रह जनवरी 2024 से पहले बाय करोगे तो इसका बेनिफिट आपको मिल जाएगा। सो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.